नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल पर पाँचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक मैथमेटिक्स सहित और सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो बच्चों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं विषय हिंदी पाठ क्रमांक छह अंधा युग इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन करेंगे। सूचना के अनुसार कृतियाँ करो। प्रश्न एक, कृति करो। एक, वृद्ध ने इनका दायित्व लिया है। अश्वत्थामा, युयुत्सु। दो, अंधे युग में प्रभु का एक अंश। निष्क्रिय, आत्मघाती। प्रश्न दो, संजाल पूर्ण करो। अश्वत्थामा के अनुसार नए अर्थ में व्यक्ति। अनास्थामय, आत्मघाती, अदर्भ बर्बर, विकृत। प्रश्न तीन, उत्तर लिखो। कविता में प्रयुक्त पात्र। युयुत्सु, अश्वत्थामा, वृद्ध। भाषा बिंदु। पाठों में आए मुहावरों का अर्थ लिखकर उनका अपने स्वतंत्र वाक्यों में प्रयोग करो। एक, पारावार न रहना। अर्थ, सीमा न रहना। वाक्य, बारहवीं की परीक्षा में शिवानी अपने जिले में प्रथम आई तो उसके माता-पिता की प्रसन्नता का पारावार न रहा। दो, सिर खपाना। अर्थ, बहुत बुद्धि लगाना। वाक्य, घंटों सिर खपाने के बाद भी समस्या का हल नहीं निकला। तीन, गर्व में चूर होना। अर्थ, घमंड करना। वाक्य, व्यापार में थोड़ी सफलता क्या मिली, जय गर्व में चूर रहने लगा है।
चार, घोड़े बेचकर सोना। अर्थ, निश्चिंत होकर सोना। वाक्य, परीक्षा समाप्त होने पर अभय घोड़े बेचकर सो रहा है। पाँच, आंखों से ओझल होना। अर्थ, गायब हो जाना। वाक्य, सांप हमारे देखते ही देखते आंखों से ओझल हो गया। छह, हाथ बटाना। अर्थ, सहायता करना। वाक्य, घर के कामों में बच्चों को माता-पिता का हाथ बटाना चाहिए। सात, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारना। अर्थ, स्वयं अपना नुकसान करना। वाक्य, बीस वर्ष पुरानी इतनी अच्छी नौकरी छोड़कर रवि ने अपने पैरों पर आप कुल्हाड़ी मार ली। आठ, रंगे हाथ पकड़ना। अर्थ, अपराध करते हुए प्रत्यक्ष पकड़ना। वाक्य, शिक्षक ने स्वप्निल को परीक्षा में नकल करते रंगे हाथों पकड़ लिया। उपयोजित लेखन। निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दो। एक गांव, दर्जी की दुकान, प्रतिदिन हाथी का दुकान से होकर नदी पर नहाने जाना, दर्जी का हाथी को केला खिलाना, एक दिन दर्जी को मजाक सूझना, दर्जी द्वारा हाथी को सुई चुभाना, परिणाम, शीर्षक। जैसे को तैसा। रामपुर नाम का एक गांव था। उस गांव में एक दर्जी था। वह बड़ा दयालु था। सबके साथ प्रेम से रहता था। बाजार में उसकी एक अच्छी सी दुकान थी। आसपास सब उसके मित्र थे। दर्जी की दुकान से कुछ दूर एक नदी बहती थी। एक हाथी रोज दुकान के सामने से नदी पर नहाने जाता था। एक दिन दर्जी ने हाथी को एक केला दिया। हाथी बहुत खुश हुआ क्योंकि केला उसे बहुत पसंद था।
उस दिन से हाथी रोज दर्जी की दुकान के सामने रुकता और खिड़की में से अपनी सूंड बढ़ाता। दर्जी उसे कभी केला और कभी गन्ना देता। काफी समय तक इसी तरह चलता रहा। हाथी और दर्जी एक दूसरे के मित्र बन गए। एक दिन हाथी दुकान के सामने आया तो दर्जी को मजाक सूझा। हाथी ने रोज की तरह अपनी सूंड बढ़ाई तो दर्जी ने हाथी की सूंड में सुई चुभो दी। हाथी को बहुत गुस्सा आया। वह चुपचाप नदी की ओर चला गया, पर नदी से नहाकर लौटते समय वह अपनी सूंड में बहुत सारा गंदा पानी भर लाया। हाथी ने सूंड में भरा सारा पानी दर्जी की दुकान में रखे कपड़ों पर उलट दिया। सारे नए कपड़े गंदे हो गए। दर्जी बहुत दुखी हुआ। साथ ही वह समझ भी गया कि हमें पशुओं को कभी भी सताना नहीं चाहिए। मैंने समझा। उत्तर, मानव की उन्नति और अवनति दोनों उसी के हाथों में है। यदि वह चाहे तो सत्कर्मों से अपने जीवन को सफल बना सकता है और यदि चाहे तो गलत राह अपनाकर अपने जीवन को व्यर्थ कर सकता है। स्वयं अध्ययन। कर्म ही पूजा है विषय पर अपने विचार सौ शब्दों में लिखो। उत्तर, हर व्यक्ति को उसके परिवार, समाज व देश के प्रति कुछ जिम्मेदारियां व कर्तव्य होते हैं। इन कर्तव्यों का पालन करना प्रत्येक व्यक्ति का कर्म व धर्म है। हमारे धार्मिक ग्रंथों में भी धार्मिक गतिविधियों से अधिक कर्म को प्रधानता दी गई है। कर्म को योग अर्थात पूजा का एक उत्तम प्रकार माना गया है। कहा जाता है कि जो व्यक्ति अपने कर्तव्यों से मुख मोड़कर ईश्वर की पूजा पाठ में लीन हो जाता है, उसे ईश्वर भी स्वीकार नहीं करते हैं।
गीता में स्वयं श्री कृष्ण ने कर्म की महानता का बखान किया है। वास्तविकता यही है कि यदि हर व्यक्ति अपने अपने कर्म को पूरी निष्ठा व ईमानदारी से करता है तो वह किसी भी पूजा से बढ़कर है। जैसे शिक्षक, किसान, चिकित्सक, कलाकार आदि अपने कर्तव्यों का निर्वहन ईमानदारी से करते हैं तो उनके द्वारा किया गया कर्म ही पूजा कहलाता है। तो बच्चों, आज हमने अंधा युग इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन किया। Thank you.